कि बीजेपी के लोग जो हिंदू और मुसलमान पर चुनाव लड़ते हैं, अब तो उनको जो हिंदू हैं, सनातन धर्म को मानने वाले लोग हैं, उनको तो एक लाख रुपए महीना देना चालू कर देना चाहिए। और बीजेपी के समझ में आ गया, सेंटीमेंट को भड़काकर झूठ बोलकर माहौल बनाएगी बीजेपी, कहेगी यहाँ मस्जिद बन रही है, यहाँ ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, झूठा प्रचार करके वोट लेती है। 450 में सिलेंडर बीजेपी तो देगी या नहीं, लेकिन हम 500 रुपए में दे रहे थे। तो जब 500 रुपए का सिलेंडर हमारा पसंद नहीं आया तभी तो हम हार गए। देखिए, बीजेपी का एजेंडा फिक्स है। बीजेपी हमेशा महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी से ध्यान हटाने के लिए एक नया इशू क्रिएट करती है। अब बीजेपी नया इशू क्रिएट कर दिया, सांसदों को बाहर निकाल दिया और बीजेपी ये साबित करना चाहती है कि वो लोकसभा से, संसद से सबसे बड़े हैं, क्योंकि बीजेपी का तो एक एजेंडा है, झूठ बोलो, धोखा करो और फरेब के साथ वोट लेकर वापस सत्ता में आ जाओ। और भारतीय जनता पार्टी की मैं तारीफ करूंगा इस बात के लिए, इलेक्शन मैनेजमेंट उनको आता है। आपको पता है पहली बार कोई मिमिक्री हुई है क्या? नेताओं की मजाक तो उड़ाते हैं, राहुल गांधी के लिए तो जितने मीम्स इन्होंने बनाए उतने तो किसी के लिए बने ही नहीं। खड़गे साहब खुद कह रहे हैं कि मुझे तो बोलने ही नहीं देते, दलित हैं, नेता हैं, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और कितना बड़ा इश्यू बना दिया। जिस दिन किसान जाट आंदोलन कर रहा था, किसान आंदोलन में हजार से ज्यादा किसानों की मौत हो गई, उस दिन तो जाति का मुद्दा बना नहीं, किसान का मुद्दा बना नहीं, और आज इस बात को लेकर इतना बड़ा एजेंडा लेकर आए, क्योंकि आपको ध्यान हटाना है लोकसभा में जो जुल्म हो रहा है, अन्याय हो रहा है वहां से। तो ये तो बहुत छोटी बात है, कभी कोई नेता नाराज नहीं होता है, ये कोई जाति का मुद्दा नहीं है। नेताओं के मीम्स तो रोज आप आज तक पे और बाकी चैनल्स पे देख लो, रोज मीम्स बन रहे हैं। यदि वहां पे एमपीज ने अपने नेता की या वो सदन के नेता उपराष्ट्रपति राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं, उन्होंने यदि वहां पे कोई उनकी एक्शन में उनकी तो ये मिमिक्री करना, तो नेताओं की मिमिक्री तो हर कलाकार कर रहा है। बड़े बड़े लाखों लोगों के मंच पे लोग मिमिक्री करते हैं नेताओं की, उसको मजाक उड़ा रहे तो वो मजाक अपमान तोड़ना कर रहे हैं, आप रूल बना दो, नहीं करेंगे कोई। वो तो प्यार और प्रेम से उसके मन में एक भावना गलत नहीं है, उस बात को लेकर अभी इसको भी पॉलिटिकल इश्यू बना दिया।
भाजपा ने कहा था चार सौ पचास में सिलेंडर देंगे, अब मना कर दिया।
450 में सिलेंडर बीजेपी तो देगी या नहीं, लेकिन हम 500 रुपए में दे रहे थे। तो जब 500 रुपए का सिलेंडर हमारा पसंद नहीं आया तभी तो हम हार गए। तो अब वो साढ़े चार सौ रुपये में सिलेंडर क्यों देंगे? उस सिलेंडर का इश्यू उन्होंने घोषित किया, तो बीजेपी की तो आदत है, कहो, घोषणा करो, उसके बाद भूल जाओ, चुनाव जीत कर घर में बैठ जाओ। तो 15 लाख और अच्छे दिन ही नहीं आए, तो साढ़े चार सौ सिलेंडर क्यों देगी बीजेपी?
जो सनातन को लेकर इन्होंने चुनाव लड़ा कि सनातन सनातन सनातन, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, बीजेपी का एजेंडा था, बीजेपी ने हिंदुओं की भावनाओं को भड़काया, भड़काकर लोगों के बीच में जाकर गलत प्रचार किया कि तुम मुसलमान बन जाओगे। आप मुझे ये बताओ कि बीजेपी के लोग जो हिंदू और मुसलमान पर चुनाव लड़ते हैं, अब तो उनको जो हिंदू हैं, सनातन धर्म को मानने वाले लोग हैं, उनको तो एक लाख रुपए महीना देना चालू कर देना चाहिए।
आप तो ये कह रहे हो ना कि हम सनातन को बचा रहे हैं, तो सनातन धर्म को ना तो बीजेपी समझती है, ना बीजेपी का कोई एजेंडा है, ना बीजेपी को हिंदू से मतलब है, ना मुसलमान से, सिख से, ना ईसाई से। बीजेपी को सिर्फ वोट से मतलब है। और बीजेपी के समझ में आ गया, सेंटीमेंट को भड़काकर झूठ बोलकर माहौल बनाएगी बीजेपी, कहेगी यहाँ मस्जिद बन रही है, यहाँ ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, झूठा प्रचार करके वोट लेती है। और वो डैमेजिंग पोजीशन जो बीजेपी लेकर आई वो जयपुर और बाकी सिटीज़ में ज़्यादा चला, बाकी रूरल में तो लोग मानते हैं, समझदार हैं।
आप कांग्रेस के कद्दावर नेता हैं, अब आपकी क्या भूमिका रहेगी?
अभी आगे आगे देखिए होता है क्या, अभी देखते हैं।
नहीं, जिस हिसाब से लोग कह रहे थे कि मतलब pratap singh khachariyawas के साथ हैं, धरातल पे भी बात चल रही थी, रिजल्ट
अब तो रिजल्ट आ गया, हार गए, बात खत्म हो गई।
ऐसा क्या कारण रहा है?
कोई कारण नहीं, जनता ने वोट नहीं दिया। जब जनता ने रिजेक्ट कर दिया तो जनता का मैंडेट स्वीकार करना चाहिए। अब तो रिजल्ट आ गया, जनता ने कहा pratap singh khachariyawas रिजेक्ट, बात खत्म।
नहीं, बड़े नेताओं ने भीतरघात भी किया है।
कोई भीतरघात नहीं, जनता वोट देती है, भीतरघात से कोई नहीं हारता। जनता जब वोट देती है तो जीतता है, जनता वोट नहीं देती है तब हारता है, कोई भीतरघात से नहीं हारता।